हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ inductive effect के बारे में। देखिए, inductive effect की बात करें तो इसको हम दो टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट हो जाएगा प्लस आई इफेक्ट और सेकंड हो जाएगा माइनस आई इफेक्ट। अब देखिए, प्लस आई इफेक्ट किस केस में होगा, तो जब एटम या ग्रुप इलेक्ट्रॉन रिपेलिंग होता है या डोनर ग्रुप की तरह बिहेव करता है तो उस केस में हम inductive effect को प्लस आई इफेक्ट कहते हैं। इसी तरह से अगर कोई भी एटम या ग्रुप इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग या एक्सेप्टर ग्रुप होता है तो उस केस में हम inductive effect को माइनस आई इफेक्ट कहते हैं। अब देखिए, एग्जाम्पल की बात करें तो जो क्लोरीन है वो माइनस आई इफेक्ट शो करता है, क्योंकि क्लोरीन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर की तरह बिहेव करता है, या कह सकते हैं क्लोरीन दूसरे ग्रुप से इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करने की टेंडेंसी रखता है। इसी तरह से अगर हम मिथाइल ग्रुप की बात करें तो ये इलेक्ट्रॉन रिपेलिंग ग्रुप होता है, या ये किसी दूसरे ग्रुप को इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, तो इस वजह से ये प्लस आई इफेक्ट शो करता है। अब inductive effect की बात करें तो ये एक परमानेंट इफेक्ट होता है और इसकी वजह से कोवेलेंट बॉन्ड में पोलराइजेशन होता है। अब देखिए, यहाँ पर क्लोरीन कार्बन के साथ अटैच है, तो क्लोरीन क्या करेगा, यहाँ से जो इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन हैं उनको अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा, तो इसलिए माइनस आई इफेक्ट शो करेगा। इसी तरह से यहाँ पर कार्बन के साथ मिथाइल ग्रुप अटैच है, तो मिथाइल ग्रुप इलेक्ट्रॉन रिपेल करता है या डोनर ग्रुप की तरह बिहेव करता है, तो इसलिए इसको हम प्लस आई इफेक्ट वाला ग्रुप कहेंगे। अब इलेक्ट्रॉन जिस तरफ मूव होते हैं हम एरो की डायरेक्शन भी उसी तरफ रखते हैं। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन क्लोरीन की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं तो एरो की डायरेक्शन ये रहेगी। और इस एग्जाम्पल में जो इलेक्ट्रॉन है वो मिथाइल ग्रुप से दूर जा रहे हैं, तो एरो की डायरेक्शन ये रहेगी। अब बात करते हैं कुछ दूसरे ग्रुप्स जो कि माइनस आई इफेक्ट शो करते हैं। ये हो जाएंगे इनके कुछ एग्जाम्पल्स। अब देखिए, इन माइनस आई इफेक्ट शो करने वाले ग्रुप्स की बात करें तो इनकी जो इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी है वो कार्बन के कंपैरिजन में ज़्यादा होती हैं, इसी वजह से ये माइनस आई इफेक्ट शो करते हैं। तो इन ग्रुप्स के इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग नेचर की वजह से ये माइनस आई इफेक्ट शो करते हैं। फिर बात करते हैं ऐसे ग्रुप्स की जो कि प्लस आई इफेक्ट शो करते हैं। ये हो जाएंगे इनके कुछ एग्जाम्पल्स। अब ये ग्रुप्स प्लस आई इफेक्ट इस वजह से शो करते हैं क्योंकि इनमें इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग नेचर होता है। अब एल्काइल ग्रुप पर सब्सटीट्यूशन ज़्यादा होता है तो उस केस में जो प्लस आई इफेक्ट है वो भी स्ट्रांग होता है। जैसे इन कुछ ग्रुप्स की बात करें तो इनमें सबसे ज़्यादा plus I effect tertiary butyl group का होगा क्योंकि ये हाईली सब्सटीट्यूटेड होता है। अब यहाँ पर जो प्लस आई इफेक्ट का ऑर्डर लिखा हुआ है उसको हम हाइपर कॉन्जुगेशन के बेसिस पर एक्सप्लेन कर सकते हैं। मीन्स हाइपर कॉन्जुगेशन जितना ज़्यादा होगा वहाँ पर प्लस आई इफेक्ट भी उतना ही ज़्यादा रहेगा।